Hello and welcome to all, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से SSG coaching के इस ऑफिशियल ऐप पर। स्टार्ट करता हूँ क्लास को और हम लोगों ने एंशिएंट हिस्ट्री अर्थात प्राचीन इतिहास को पूरी तरीके से समाप्त किया था। गुप्तोत्तर काल तक हम लोगों ने पढ़ लिया था और गुप्तोत्तर काल के बाद आज हम लोग को मध्यकालीन इतिहास को स्टार्ट करना है। और मध्यकालीन इतिहास का बेसिक सा पार्ट जो होगा इस्लाम धर्म का उदय, वहाँ से हम लोग लेकर चलेंगे। जो ये क्लास होगी मैंने आपको बता रखे हैं कि जो भी ये क्लास होगी इसमें आप Upsc प्री तक के क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर ले जाएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो जहां पर आपको दिक्कत हो वहां पर बताइएगा। तो हम लोग बात करने जा रहे हैं मध्यकालीन इतिहास की। तो आज पहला लेक्चर है मध्यकालीन इतिहास का। ठीक है, चलिए, यदि हम लोग मध्यकालीन इतिहास की बात करें तो गुप्तोत्तर काल के बाद हम लोगों ने देखा था कि कैसे जो हर्षवर्धन का साम्राज्य था, जो कन्नौज का था, वो कन्नौज में त्रिपक्षीय संघर्ष शुरू हो गया था। पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट मिलकर आपस में लड़ने लगे थे। फिर इसके बाद आज हम लोग को मध्यकालीन इतिहास की बात करनी है। तो मध्यकालीन इतिहास में सबसे जो पहला टॉपिक होता है वो होता है इस्लाम का उदय। समझ रहे हैं, जो सबसे पहला टॉपिक होता है वो होता है इस्लाम का उदय। अब इस्लाम का उदय हमको इस कगार पर नहीं पढ़ना है कि हमको इसका रिटर्न में लिखना हो, मेंस लिखना हो। तो हम लोग को इस्लाम का उदय अभी जो मोटा मोटी समझ लेना है वो आराम से समझिएगा। जो इस्लाम है समझिएगा, फिर मैं बोल रहा हूँ, याद रखिएगा, मैं बताता हूँ। इस्लाम एक अरबी भाषा का शब्द है, याद रखिएगा। इस्लाम जो है वो एक अरबी भाषा का शब्द है, यानी अरबी भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है इस्लाम। इस्लाम में दो शब्द कौन कौन से हैं? सल्म है और सिल्म है। सल्म का मतलब होता है शांति और सिल्म का मतलब होता है समर्पण। इस्लाम धर्म का जो उदय है वो आपका अरब देश में होता है। इस्लाम धर्म के उदय के पहले अरब में बहुदेववाद और मूर्ति पूजा का प्रचलन जोरों शोरों पर था, है ना। बहुदेववाद मतलब कि जैसे अपने यहाँ पर बहुत देवता पूजे जाते हैं, वही बहुदेववाद है और मूर्ति पूजा का प्रचलन था। फिर इसी को इसी को अलग करने के लिए या इसका विरोध करने के लिए आपका इस धर्म का जन्म होता है। इस्लाम धर्म का प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद साहब को माना जाता है, है ना। तो इस्लाम धर्म मूर्ति पूजा का विरोध करता है, ठीक है। इस्लाम जो धर्म है वो आपका मूर्ति पूजा का विरोध करता है। इस्लाम के अनुयायियों को मुसलमान कहा जाता है और इनका जो पवित्र ग्रंथ है वो है कुरान शरीफ। मुसलमानों के पांच कर्तव्य बताए जाते हैं: कलमा, नमाज, रोजा, जकात और हज। तो कलमा अल्लाह पर पूर्ण रूप से विश्वास प्रकट करना ही क्या कहलाता है? कलमा। नमाज, प्रत्येक मुसलमान को दिन में पांच बार नमाज पढ़नी चाहिए। रोजा, रमजान के महीने में सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक, रमजान के महीने में सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक, आपको पता नहीं पता? हाँ ठीक है, सूर्यास्त तक अन्न जल ग्रहण नहीं किया जाता है और अल्लाह की इबादत की जाती है। जकात क्या होता है? अपनी आय का अपनी आय का ढाई परसेंट यानी टू पॉइंट फाइव परसेंट गरीबों में दान करना, ये होता है जकात।
आगे चलकर मैं आपको कुछ टैक्स भी बताऊंगा जिसको कहते हैं जजिया, जकात, खराज, खुम्स, हरा और हक ए सर्व। तो वही जकात है। जकात क्या है? आप है ना, जो अमीर मुसलमान हैं उनकी आय का क्या बेटा एक बटे चार यानी कि ढाई पर जो प्रतिशत है वो गरीबों में लेकर दान कर दिया जाएगा। और हज क्या है? प्रत्येक मुसलमान को जीवन में कम से कम एक बार मक्का की यात्रा करनी चाहिए। क्लियर? चलिए, तो जितना मैंने बताया, जितना मैंने बता रहे हैं बस उतना आपको अपने दिमाग में रखना है। जो मैं बता रहा हूं उसको अपने दिमाग में रखना है और फिर जो मैं लिखवाऊंगा उसको आपको लिखना है। क्लियर है? तो पैगंबर मोहम्मद साहब ने प्रथम मुस्लिम राज्य की स्थापना की और मदीना को केंद्र बनाकर मुसलमानों पर शासन किया। ठीक है, पैगंबर साहब ने धर्म राज्य अर्थात खिलाफत की स्थापना की थी। पैगंबर साहब के बाद खिलाफत के प्रभु, जो पैगंबर साहब के बाद जो धर्म राज्य यानी खिलाफत के प्रमुख के रूप में जाना जाता था, जो उनकी गद्दी पर बैठकर मुसलमानों पर शासन करता था, उसको हम लोग खलीफा कहते हैं। क्या कहते हैं भैया उसको? खलीफा कहते हैं। अब क्वेश्चन बनता है कि कौन-कौन से खलीफा हम लोग को पढ़ने हैं। आपको सिर्फ शुरू के चार खलीफा पढ़ने हैं, है ना। तो पैगंबर साहब के बाद चार पवित्र खलीफा हुए, याद रखना है क्या भैया, चार पवित्र खलीफा हुए जो कि पैगंबर साहब के साथी भी रह चुके थे। सर्वसम्मति से इन्हें खलीफा चुना गया था और इन्हें ही पवित्र खलीफा कहते हैं। कौन कौन से वो पवित्र खलीफा हैं? नंबर एक पर है अबू बकर। पहले खलीफा कौन होंगे बेटा आपके? अबू बकर होंगे। 632 से 634 ईस्वी तक अबू बकर आपके खलीफा बने रहेंगे। तो ये प्रथम खलीफा थे। इन्होंने अल्लाह को केंद्र में रखकर मुसलमानों पर शासन किया और इस्लाम धर्म का प्रचार किया। तो पहले खलीफा अबू बकर हो गए। दूसरे खलीफा हैं हजरत उमर। 634 से 644 ईस्वी तक ये बैठे रहे। इनके समय इनके हाँ इनके समय में बहुत सारे विजय अभियान किए गए और जो कि सफल भी रहे। इन्होंने इराक, ईरान, मिस्र, सीरिया इन सभी क्षेत्रों को जीतकर है ना मुस्लिम साम्राज्य की वहां पर पूरी तरीके से स्थापना करवा दी थी। इन्हीं के समय 636 ईस्वी में अरबों का भारत पर पहला आक्रमण हुआ था जो सफल नहीं रहा था। तो कौन व्यक्ति था वो व्यक्ति पहला कौन था जिसने भारत पर पहला हमला किया था? वह पहला अरबी मुस्लिम कौन था जिसने भारत पर हमला किया लेकिन असफल हो गया? दूसरी बार भी हमला किया जाएगा वो भी असफल हो जाएगा, लेकिन जब तीसरी बार Muhammad Bin Qasim के द्वारा हमला किया जाएगा तो वो सफल हो जाएगा। क्लियर है? अब आते हैं तीसरे खलीफा। तीसरे खलीफा खलीफा हैं आपके हजरत उस्मान। 644 ईस्वी से छह सौ छप्पन ईस्वी तक ये गद्दी पर बैठेंगे। इनके समय में ही, याद रखिएगा, इनके समय में ही छह सौ इक्यावन ईस्वी में पवित्र धर्म ग्रंथ कुरान शरीफ का संकलन हुआ था और ये जो ग्रंथ है वो अरबी भाषा में संकलित किया गया था। किसके समय? हजरत उस्मान के समय। फिर जो चौथे खलीफा हैं उनका नाम है हजरत अली, ठीक है ना। इनके समय में भी जो इस्लाम धर्म के शासक थे या फिर इनके समय में भी विजय अभियान बड़े बड़े दूर दूर तक चलते रहे थे। ठीक है, तो आपको मैंने क्या बताया, पहला अबू बकर, दूसरा हजरत उमर, तीसरा हजरत उस्मान और चौथा हजरत अली। फिर आते हैं पांचवें में। पांचवा है उमैया वंश, 661 से सात सौ उनचास ईस्वी तक। अभी तक खलीफा चल रहे थे, अब वंश चलना शुरू हो जाएगा। तो पहला जो वंश होगा वो होगा उमैया वंश। तो 661 ईस्वी में अली की मृत्यु के बाद मुबैया नाम का व्यक्ति, याद रखिएगा 661 ईस्वी में हजरत अली की मृत्यु के बाद मुबैया नामक व्यक्ति ने अली के पुत्र हसन को हटाया और स्वयं खलीफा बन गया। उमैया वंश की जो राजधानी थी वो थी दमिश्क। फिर उमैया वंश को किसने प्रतिस्थापित किया? अब्बासी वंश ने, ठीक है ना। सात सौ उनचास ईस्वी में अब्बास सफ़्फ़ाह ने, याद रखना बेटा, सात सौ उनचास ईस्वी में अब्बास सफ़्फ़ाह ने ईरानियों के सहयोग से उमैया वंश को प्रतिस्थापित कर दिया और अब्बासी वंश की शुरुआत हो गई। और सात सौ उनचास से लेकर बारह सौ अट्ठावन ईस्वी तक अब्बासी वंश चलता रहा। क्वेश्चन बनता है, अब्बासी वंश की राजधानी क्या थी? अब्बासी वंश की राजधानी क्या थी और इस वंश का अंतिम खलीफा कौन था? तो अब्बासी वंश की राजधानी थी आपकी बगदाद। उमैया वंश की राजधानी क्या थी? दमिश्क, है ना। इराक की राजधानी बगदाद है और सीरिया की राजधानी दमिश्क है। इस वंश का अंतिम खलीफा कौन था? मुस्तकीम। कौन था बच्चा? मुस्तकीम। तो ये था आपका इस्लाम धर्म का उदय। तो हमने आपको अब्बासी खलीफा तक लेकर आए हैं। अब जल्दी से जो मैं लिखूंगा उसको आप रिपीट करेंगे। जल्दी जल्दी बताइएगा क्या क्या इसका आंसर होगा। आप फटाफट बताइए, जो इस्लाम है वो किन दो शब्दों से मिलकर बना है? जो इस्लाम है वो कौन सा शब्द है? जल्दी जल्दी बताइए बेटा। बेटा थोड़ा सा जल्दी करो, जल्दी करो, है ना। जितना मैंने बोला उतना रिपीट करो ना। नीरज कुमार पटेल, आकाश, शिवम, जितने बच्चे जुड़े हुए हैं SSG coaching के ऐप पर, वो सभी लोग इसका आंसर करें जितना मैंने बोला। अब्दुल मोबिन, जल्दी से। ओके, आंसर आना शुरू हो गया। ऐप वाले बच्चों का आंसर आना शुरू हो गया, बहुत बढ़िया। चलिए देखते हैं, तो इस्लाम कैसा शब्द है? तो इस्लाम एक अरबी शब्द है। ये किन दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है? जल्दी बताइए। हाँ, स्लिम और स्लम। नहीं, स्लिम नहीं है बेटा, स्लिम नहीं है, स्लिम नहीं है, आपका सिल्म है, सिल्म, सिल्म और सल्म, ठीक है ना। क्या है? सिल्म और सल्म, ये है, है ना। अब सल्म का मतलब क्या बताया था? शांति, और सिल्म का मतलब क्या बताया? समर्पण।
और इसका मतलब क्या बताया? समर्पण। आज सब कुछ आप ही बताने वाले हो, ठीक है ना। मैंने आपको पूरी कहानी सुनाई, अब जितना आपको याद रह गया, देखो वही हो जाता ना, आदमी कहता नहीं है कि आपको मैं बताता हूं आजकल दुनिया में चल क्या रहा है। चल ऐसा रहा है, जो जो सबसे कम पढ़ाता है, जो अध्यापक सबसे कम पढ़ाता है वही सबसे अच्छा अध्यापक है। जो सबसे पतली किताब आती है वही किताब सबसे अच्छी मानी जा रही है कि जितनी, जिस सब्जेक्ट की जितनी पतली किताब मिल जाए शुरू से अंत तक, उसी को व्यक्ति अच्छा मान ले रहा है। फिर पेपर फंसता नहीं है। कहते नहीं है कि सिलेबस है सागर जैसा, आराम समझना, सिलेबस है सागर जैसा, पढ़ पढ़ते हैं नदियों जैसा। सिलेबस है सागर जैसा, पढ़ते हैं नदियों जैसा, पेपर में लिखते हैं, है ना, सॉरी, सिलेबस है सागर जैसा, पढ़ते हैं नदियों जैसा, याद रहता है बाल्टी जैसा, याद रहता है बाल्टी जैसा, पेपर में लिखते हैं, पेपर में लिखते हैं लोटा भर, पेपर में लिखते हैं लोटा भर और नंबर आते हैं चुल्लू भर, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, चुल्लू भर नंबर नहीं आने चाहिए। जितना सिलेबस हो उतने सिलेबस पर पूरा फोकस करें। अगर बाल्टी लोटा इन सब में गए तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला। चलो, तो फिर क्या बताया हमने, इस्लाम एक अरबी शब्द है, है ना, जो दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, सल्म और सिल्म। सल्म का अर्थ है शांति, सिल्म का मतलब है समर्पण। अब इस्लाम धर्म का उदय किस देश में हुआ? फिर मैंने आपको बताया इस्लाम धर्म का उदय अरब देश में हुआ, ठीक है। अब इसके बाद इसके प्रमुख प्रवर्तक, इसके प्रथम प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? इसके प्रथम प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? तो मोहम्मद शाह। इसके प्रथम प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? तो मोहम्मद साहब माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन बनता है कि इस्लाम धर्म का उदय कब माना जाता है? तो 622 ईस्वी में, याद रखिएगा। अगर स्थापना वर्ष अगर आपसे पूछ दिया, जैसे पीटी के पेपर में पूछ दिया गया था, है ना, तो आपका आंसर था 622 ईस्वी। क्लियर है? अब क्वेश्चन बनता है इस्लाम धर्म का उदय क्यों हुआ? क्यों हुआ? क्योंकि बहुत ज्यादा मात्रा में बहुदेववाद और बहुत ज्यादा मात्रा में मूर्ति पूजा का प्रचलन शुरू हो गया था, तो इसका विरोध करने के लिए, इसका विरोध करने के लिए इस धर्म का उदय हुआ था। क्लियर है भाई? वेरी गुड। आगे बढ़ा जाए तो इस्लाम धर्म के जो अनुयायी होते हैं, जो इस्लाम को मानते हैं, वो क्या कहलाते हैं? मुसलमान कहलाते हैं। वो क्या कहलाते हैं? मुसलमान कहलाते हैं। अब मुसलमान के कितने कर्तव्य बताए हमने आपको? पांच। कलमा, नमाज, रोजा, जकात, हज। ठीक है, कलमा, नमाज, रोजा, जकात और हज।
बेटा अब देखो, इसमें भी अगर तुम छोटा छोटा करोगे, मैं फिर बता रहा हूं आपको, इसमें भी अगर आप कहेंगे सर और कम पढ़ाइए, और कम पढ़ाइए, और कम पढ़ाइए, इससे अच्छा रेलवे के किनारे चौपत्तियां बिकती हैं पतली पतली, उसको खरीद लीजिए और वो आपको बता देंगे, है ना, आपको सिलेक्शन दिलवा देंगे, ठीक है ना। तो पैगंबर मोहम्मद साहब ने ही मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना की, मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना की, स्थापना की और मदीना को अपना केंद्र बनाया, और मदीना को अपना केंद्र बनाया। क्वेश्चन कभी कभी पूछ देता है मोहम्मद साहब को जो आयातें थी, आयातें मतलब जिसे हम लोग क्या कहते हैं ज्ञान, है ना। तो क्वेश्चन बनता है मोहम्मद साहब को कुरान की आयतें किसने दी थी? यदि आपसे ऐसे पूछ दिया जाए तो आपका आंसर आएगा हीरा नाम की गुफा में। एक हीरा नाम की गुफा में बैठकर इन्होंने अध्ययन किया था और इनको जो कुरान की आयतें थी वो गैब्रियल ने दी थी। किसने दी थी बच्चा? गैब्रियल। गैब्रियल का अर्थ होता है देवदूत। गैब्रियल का अर्थ क्या होता है? गैब्रियल का अर्थ होता है देवदूत, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद, मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद फिर गद्दी पर कौन बैठा? उनकी गद्दी पर जो व्यक्ति बैठा उसको हमने क्या कहा भाई? खलीफा कहा। बोर्ड हैंग कर गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं यार, ये तो लोग इतनी बातें क्यों करते हो, हैं? ते-, तेजेंद्र बघेल जी, नहीं सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है धन्यवाद। ये बोर्ड क्यों हैंग कर जाता है, चलो इस पे पढ़ाते हैं, ठीक है, हम्म, इस पे पढ़ाते हैं। हाँ, तो फिर मैंने आपको क्या बताया? मैंने आपको बताया कि मोहम्मद साहब की गद्दी पर बैठकर जिन व्यक्तियों ने शासन किया है ना, उनको क्या कहा गया? खलीफा कहा गया। एक सेकंड बेटा, है खलीफा। तो मोहम्मद साहब, मोहम्मद साहब की गद्दी पर बैठकर, है ना, यानी मोहम्मद साहब के जो उत्तराधिकारी हैं, मोहम्मद साहब के जो उत्तराधिकारी हैं उनको हमने क्या कहकर पुकारा? खलीफा कहकर पुकारा। क्या कहकर पुकारा? खलीफा। जो शुरू के, अगर आपसे पूछा जाए पवित्र खलीफाओं की संख्या कितनी थी, यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि पवित्र खलीफाओं की संख्या कितनी थी, तो आपका आंसर आएगा चार। ठीक है, पवित्र खलीफाओं की संख्या कितनी थी, तब आपका आंसर आएगा चार। धन्यवाद, धन्यवाद। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ा जाए। अब क्वेश्चन बनता है पहले खलीफा कौन थे, तो आपका आंसर आएगा अबू बक्र। पहले खलीफा कौन थे? आपका आंसर आएगा अबू बक्र। दूसरे खलीफा उमर, तीसरे खलीफा उस्मान, चौथे खलीफा अली। ठीक है, उमर, उस्मान और फिर अली। उमर, उस्मान और अली। क्वेश्चन बनेगा कुरान शरीफ का संकलन किस खलीफा के समय किया गया था और कब किया गया था, तो आपका आंसर आएगा छह सौ इक्यावन ईस्वी में, कुरान शरीफ का संकलन। छह सौ इक्यावन ईस्वी में क्या हुआ था भाई? कुरान शरीफ का संकलन। किस खलीफा के समय हुआ था? तो आपका आंसर आएगा कि हजरत उस्मान के समय हुआ था। क्लियर है भाई? अब क्वेश्चन बनता है कि हजरत अली की मृत्यु के बाद छह सौ इकसठ ईस्वी में किस व्यक्ति ने इनको हटा दिया था? यानी अली के पुत्र हसन को हटा दिया और खुद गद्दी पर बैठ गया और एक नए वंश की स्थापना करी जिसका नाम था मुबैया। और किस वंश की स्थापना करी? उमैया। ठीक है ना? तो उमैया वंश, उमैया वंश, ठीक है ना? तो उमैया वंश की स्थापना किसने करी? तो आपका आंसर आएगा मुबैया ने। उमैया वंश की स्थापना किसने करी? मुबैया ने। और उमैया वंश ने अपनी राजधानी किसको बनाया या केंद्र किसको बनाया? तो आपका आंसर आएगा दमिश्क को। दमिश्क उस समय, इस समय कहां पर है? सीरिया की राजधानी है दमिश्क, ठीक है ना। फिर उमैया वंश को किसने प्रतिस्थापित किया? तो अब्बासी वंश ने। किसने प्रतिस्थापित किया? तो आपका आंसर आएगा है ना अब्बासियों ने। अब क्वेश्चन बनता है कि वो कौन सा अब्बासी था? तो अब्बास सफ़्फ़ाह ने सात सौ उनचास ईस्वी में उमैया वंश को प्रतिस्थापित किया था। क्या था भाई? अब्बास सफ़्फ़ाह। क्वेश्चन बनता है कि अब्बासी वंश की स्थापना में अब्बास सफ़्फ़ाह का साथ किसने दिया था, या फिर कह सकते हैं कि अब्बासी वंश की स्थापना में उमैया वंश को हराने के लिए किसने साथ दिया था? तो आपका आंसर आएगा ईरानियों ने, ठीक है ना। तो अब्बास सफ़्फ़ाह किसके सहयोग से? ईरानियों के सहयोग से। किसके सहयोग से स्थापना हुई थी? तो ईरानियों के सहयोग से। अब क्वेश्चन बनेगा कि जो अब्बासी वंश है इस वंश का अंतिम खलीफा कौन था? अब्बासी वंश का अंतिम खलीफा कौन था? तब आपका आंसर आएगा मुस्तकिन। क्या आंसर आएगा भैया? मुस्तकिन या मुस्तकीम, ठीक है, मुस्तकीम। चलिए अब एक, एक क्वेश्चन और भी, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन। क्वेश्चन बनेगा खलीफा के पद को किसने समाप्त किया था? खलीफा पद को किसने समाप्त किया था? खलीफा पद को किसने समाप्त किया था? यह क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आपका आंसर आएगा मोहम्मद मुस्तफ़ा कमाल पाशा। तो आपका आंसर क्या आएगा? मुस्तफ़ा कमाल पाशा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको आधुनिक तुर्की का पिता कहते हैं, इसको आधुनिक तुर्की का पिता कहते हैं। अब ये लोग धीमे धीमे वन बाय वन करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो इसको हम लोग आधुनिक तुर्की का पिता कहते हैं। मुस्तफ़ा कमाल पाशा। तुर्की में खिलाफत आंदोलन चलाया गया था क्योंकि ब्रिटेन ने जब तुर्की पर हमला कर दिया था और तुर्की की उसमें पराजय हुई थी। तो ब्रिटेन और तुर्की के बीच में हुआ था ट्रीटी ऑफ सीवर्स, और इस सीवर्स की संधि के तहत, इस सीवर्स की संधि के तहत टर्की का विभाजन कर दिया गया था और खलीफा के पद को समाप्त कर दिया गया था। इसी खलीफा के पद को बचाने के लिए किया गया था खिलाफत आंदोलन, और भारत में इस खिलाफत आंदोलन के जो प्रमुख नेता थे वो थे मोहम्मद अली और शौकत अली। अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? महात्मा गांधी। तो इतनी बात आपको समझ में आई। तो ये था थोड़ा सा मैंने आपको बताया है, पूरा नहीं बताया है मैंने आपको, सिर्फ इस्लाम धर्म का थोड़ा सा उदय बताया है। अब हम लोग आएंगे भारत पर, भारत पर अरबों का हमला, भारत पर अरबों का हमला। अगर क्वेश्चन पूछा जाए भारत भारत पर अरब मुसलमानों ने हमला क्यों किया, इसका कारण क्या था, यदि कारण पूछा जाए राजनीतिक कारण, आर्थिक कारण, यदि ये सब आपसे पूछा जाए तो क्या बताएंगे? भारत पर अरबी मुसलमानों ने हमला इसलिए किया था क्योंकि पहला क्वेश्चन कि वो मुस्लिम राज्य का विस्तार करना चाहते थे। दूसरा, भारत एक समृद्ध देश था और यहाँ पर धन बहुत अधिक मात्रा में था तो उसको लूट कर ले जाना चाहते थे, इस्लाम धर्म का प्रचार करना चाहते थे। और चौथा पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट कि भारत के भारत पर अरब के मुसलमानों ने हमला क्यों किया, तो तत्कालीकरण क्या था? तत्कालीकरण ये था, हमें जो चचनामा से देखने को मिलता है, किससे भैया? चचनामा से। अब ये चचनामा के जो लेखक हैं वो अज्ञात हैं। चचनामा क्या कहता है? चचनामा ये कहता है जो सिंधु नदी है, अरे जो सिंधु नदी है, हाँ कि ना, यानी कि जो सिंध का क्षेत्र है, है कि नहीं, जो सिंध क्षेत्र है, वेरी गुड, यानी सिंधु नदी पर स्थित जो बंदरगाह है उसको हम लोग देवल बंदरगाह कहते हैं। सिंधु नदी पर स्थित जो बंदरगाह है उसको देवल बंदरगाह कहते हैं। अच्छा, यदि आप इतिहास पढ़ने का शौकीन हैं, यदि आपको अच्छे तरीके से इतिहास पढ़ना है तो क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि देवल बंदरगाह कहां पर है, देवल बंदरगाह कहां पर है, सोपारा बंदरगाह कहां पर है, सोपारा बंदरगाह कहां पर है, भृगु कच्छ बंदरगाह कहां पर है, भृगु कच्छ बंदरगाह कहां पर है, और ताम्र लिप्ति बंदरगाह कहां पर है, ताम्र लिप्ति बंदरगाह कहां पर है। यदि आपने प्राचीन इतिहास को कभी गौर से पढ़ा होगा, अच्छे लेवल से पढ़ा होगा, किसी टीचर ने आपको पढ़ाया होगा, तो जरूर बताया होगा कि ये बंदरगाह कहाँ पर है, क्योंकि जो प्राचीन भारत में जो भी व्यापार के केंद्र थे वो यही सब बंदरगाह के केंद्र थे, है ना। तो याद रखना, जो देवल बंदरगाह है ये पश्चिम उत्तर का है, अर्थात सिंध क्षेत्र का है। जो सोपारा बंदरगाह है ये पश्चिम का द्वार है, अर्थात ये आपका महाराष्ट्र का बंदरगाह है, ये आपका महाराष्ट्र का बंदरगाह है, ये आपका गुजरात बंदरगाह है, और ये आपका बंगाल बंदरगाह है। तो बंगाल का जो बंदरगाह, जैसे कि चीनी यात्री जो थे, जो चीनी यात्री थे वो ताम्रलिप्ति बंदरगाह से आते थे। यदि किसी व्यक्ति को पाटलिपुत्र से होते हुए इंडोनेशिया वगैरह क्षेत्र में जाना होता था तो ताम्रलिप्ति बंदरगाह से ही जाता है। समझिएगा, ताम्रलिप्ति बंदरगाह जो है वो बंगाल का है, लेकिन कह दिया जाए ताम्रपर्णी क्या है, ताम्रपर्णी, तो ताम्रपर्णी का मतलब है श्रीलंका।
समझ रहे हो? और इस श्रीलंका से हम लोग कौन सी चीजें खरीदते थे? तो ताम्रपर्णी से भारत के लोग मोती आयात करते थे। ताम्रपर्णी से भारत के लोग मोती आयात करते थे, नेपाल से चमड़ा आयात करते थे, है ना, सीरिया से मीठी मदिरा आयात करते थे, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम लोग बेचते क्या थे? नील, नील बेचते थे, शोरा बेचते थे, बहुमूल्य पत्थर बेचते थे, रत्न बेचते थे, हाथी दांत तो सबसे ज्यादा मात्रा में बेचते थे। और भारत के लोग सबसे ज्यादा हाथी दांत मिस्र के लोगों को बेचते थे, मिस्र, है ना, इजिप्ट के लोगों को। तो ये बात आपको समझ में आई। तो चचनामा में क्या मिलता है हमको ये समझते हैं। चचनामा में हमको पता चलता है कि सिंध के पास जो देवल बंदरगाह है, है ना, तो अरब का उस समय खलीफा हुआ करता था अल हज्जाज। अरब का खलीफा, अरब का खलीफा हुआ करता था अल हज्जाज। अब पूरी कहानी तो हमें बतानी नहीं है, तो जो इंपॉर्टेंट है वो समझ लीजिए, है ना। हज्जाज समझते हैं। तो अरब का खलीफा था अल हज्जाज। अल हज्जाज ने अपने सभी साथियों से कह दिया था कि भारत जैसे समृद्ध देश से पैसा लाने की जरूरत है, लेकिन दो बार हमला किया। समझिएगा, अरबों ने भारत पर दो बार हमला किया। पहला हमला इस पर इसने कब किया था? पहला हमला सत्रह सौ ग्यारह, सॉरी, सात सौ ग्यारह ईस्वी में खलीफा वालिद के समय, याद रखिएगा खलीफा वालिद के समय, आ, नहीं नहीं ठीक है, ये तो ऐसे कह सकते हैं ना कि अरब का खलीफा उस समय अल हज्जाज था, और जबकि मेन जो खलीफा था जो पूरे इस्लाम को चला रहा था उसका नाम वालिद था। एक सेकेंड, है ना, जो अरब का खलीफा था वो था अल हज्जाज, और जो मेन खलीफा था वो कौन था? वालिद, ठीक है ना। यानी कि जैसे आगे चलकर अरब का खलीफा एक हो गया, तुर्की का एक खलीफा हो गया, है ना, सीरिया का एक खलीफा हो गया, कुछ इस प्रकार से था, ठीक है ना। तो अरब का खलीफा कौन था? अल हज्जाज। और जो मेन खलीफा था जो पूरे इस्लाम को चला रहा था वो कौन था? वालिद था। तो अरब के खलीफा अल हज्जाज का भतीजा था Muhammad Bin Qasim. कौन था भैया? Muhammad Bin Qasim. Muhammad Bin Qasim ने भारत पर जब हमला किया था वो सफल हुआ था। इसके पहले उबैदुल्ला के नेतृत्व में, याद रखिएगा, इसके पहले 711 ईस्वी में ही उबैदुल्ला के नेतृत्व में सिंध पर हमला किया गया था, लेकिन उबैदुल्ला पराजित हुआ और मारा गया। फिर दूसरा हमला बुदैला के नेतृत्व में किया गया, समझिएगा, दूसरा हमला 711 में ही बुदैला के नेतृत्व में किया गया और वो भी हारा और भाग गया। फिर तीसरा हमला 712 ईस्वी में Muhammad Bin Qasim ने किया था। अब क्यों किया था इसको समझ लेते हैं, ये आप तक पूरी कहानी समझ में आ गई होगी। चचनामा कहता है, चचनामा कहता है कि अरब के लोग, अरब के लोग श्रीलंका से, है ना, अरब के लोग जो श्रीलंका है, अरब के लोग श्रीलंका से 32 जहाज, अरब के लोग श्रीलंका से 32 जहाज सोने से भरे, याद रखिएगा।
अरब के लोग 32 जहाज सोने से भरे श्रीलंका से लूटकर, है ना, सिंध बंदरगाह यानी देवल बंदरगाह के रास्ते से जा रहे थे। उस देवल बंदरगाह पे कुछ डाकुओं ने उनके आठ जहाज लूट लिए। कहते हैं आठ डाकू थे, उन आठ डाकुओं ने एक एक जहाज पीछे से लूट लिया और लूट कर देवल बंदरगाह पार करके सिंध में और भारत के अंदर प्रवेश कर गए। अब ये लूटे हुए जहाजों की सूचना मिलती है अल हज्जाज को, और अल हज्जाज ये मेन खलीफा वालिद को सूचना देता है। वालिद ने कहा अल हज्जाज से, हम नहीं जानते, आप हमको वो आठ जहाज जो लूट लिए हैं वो हमको चाहिए। उनसे कह दीजिए जो सिंध का राजा दाहिर है उससे कह दो या तो ये आठ जहाज हमको दे दे और या तो वो आठ डाकू हमको दे दे जिसने हमारे जहाज लूटे हैं। अब अरब के खलीफा अल हज्जाज ने पैगाम भिजवाया। पैगाम भिजवाया तो सिंध के राजा दाहिर ने कहा कि भाई ना तो हमारा डाकुओं पर नियंत्रण है और ना तो हमारे पास ऐसी कोई सूचना आई है, और अब दोबारा मेरे यहाँ ये सब सूचना लेकर मत आना। जब ये बात हो गई तो अल हज्जाज ने फिर से पैगाम भिजवाया और दूसरे पैगाम में सिंध का राजा दाहिर गुस्सा गया और गुस्साने के बाद उसने उसके दूत को मार डाला, वही जिंदा जला के मार दिया। ये बात हजम नहीं हुई किसके, अल हज्जाज के। और अल हज्जाज ने क्या किया, Muhammad Bin Qasim को जो उसका भतीजा था उसको ही दामाद बनाया और दामाद बनाकर कहां की ओर भेज दिया, सिंध पर हमला करने के लिए। Muhammad Bin Qasim ने 712 ईस्वी में सिंध पर हमला किया। दाहिर युद्ध करते हुए मारा गया। क्वेश्चन बनता है जब सिंध सिंध पर हमला किया गया तो उस समय भारत में कौन सा वंश चल रहा था? तो दाहिर जो था वो ब्राह्मण वंश का था। दाहिर किस वंश का था भैया? ब्राह्मण वंश का था। तो इतनी बात क्लियर है। तो यानी कि ब्राह्मण वंश का था, तो वहां पर एक नया नगर ही बसा था ब्राह्मणाबाद, जहाँ पे से ब्राह्मण रहा करते थे। तो उन सब ने समर्पण कर दिया था, कहने का ये तात्पर्य है। अब जो सिंध का राजा दाहिर था उसका एक बेटा था जयसिंह, है ना, एक दूसरी पत्नी थी जिसका नाम था, जल्दी बताइए कौन, दो पुत्रियां थी, सूर देवी, परमल देवी, और एक एक पत्नी थी, जल्दी बताओ, अगर आपने कभी हमसे कभी भी पढ़ा होगा तो आप बता पाएंगे, जल्दी बताइए। हाँ, रानी लाडी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है, रानी लाडी, सूर देवी और परमल देवी, ठीक है ना। तो एक पत्नी और दो पुत्रियां, इनको पकड़कर जो Muhammad Bin Qasim है ये अरब ले गया। तब तक अल हज्जाज की मृत्यु हो चुकी थी, खलीफा बदल चुका था, है ना। खलीफा जो बदला था उसका नाम था उमर, और उमर ने Muhammad Bin Qasim को पसंद नहीं करता था, तो उसने जो उमर पसंद नहीं करता था, Muhammad Bin Qasim को लगा कि ये हमको पसंद नहीं करता, ये हमको कहीं मार ना डाले, तो Muhammad Bin Qasim ने जो दो पुत्रियां और रानी लाडी थी उसको उपहार में दे दिया। और इन तीनों ने मिलकर उमर को इतना चढ़ाया, इतना चढ़ाया कि उमर इन तीनों, इन जो लड़कियां थी, जो दो लड़कियां हैं और जो उसकी पत्नी है, है ना, कह दिया कि आप कि आपको उपहार में हम लोगों को दिया है और इसने मेरी इज्जत पहले से ही लूट ली है, दुनिया भर की कहानी बताई। उमर गुस्सा आ गया और उमर ने मौत का फरमान सुना दिया। किसकी? Muhammad Bin Qasim के। तो इन लड़कियों ने कहा कि हम उसको मारेंगे, तो एक दो दो गरम गरम लोहे की रॉड दी गई, है ना, पहले आंख में भोंक दी Muhammad Bin Qasim के, फिर पेट में भोंक दी। इस प्रकार से Muhammad Bin Qasim का चैप्टर यहाँ पर समाप्त हो जाता है। क्या आपको ये सारी बात समझ में आई? ठीक है ना। तो ये जो कहानी है, ये जो हमने आपको कहानी सुनाई है, ये आपकी चचनामा की कहानी है। ये आपकी कहानी कहाँ की बच्चा? तो आपकी चचनामा की कहानी है। यदि ये सारी कहानी आपको समझ में आ गई हो तो यस सर बोल दीजिए कि यस सर, यहाँ तक हमको बात समझ में आई। तो पहला हमला किसने किया था? उबैदुल्लाह के नेतृत्व में किया गया। दूसरा हमला बुदैला के नेतृत्व में किया गया। दोनों हमले असफल हुए। फिर तीसरा हमला जो किया वो Muhammad Bin Qasim ने 712 ईस्वी में किया। और अगर आपसे पूछा जाए तत्कालिक कारण क्या था, तो तत्कालिक कारण था कि अरबों के कुछ जहाज यानी 8 जहाज लूट लिए थे देवल बंदरगाह से हिंदू डाकुओं ने। कोई भी, ठीक है। तो अब यहां पे देख लेते हैं आ, भारत पर हमला। अब देखते हैं भारत पर हमला, भारत पर हमला। तो क्या क्या क्वेश्चन बताया हमने आपको? पहला हमला किसके नेतृत्व में किया गया था? 711 ईस्वी में उबैदुल्लाह के नेतृत्व में, उबैदुल्लाह के नेतृत्व में। लेकिन ये क्या हो गया? असफल। फिर दूसरा हमला किसके नेतृत्व में किया गया? दूसरा हमला बुदैला के नेतृत्व में 711 ईस्वी में ही बुदैला के नेतृत्व में, और ये भी क्या हो गया? असफल। फिर तत्कालिक कारण क्या था तीसरा हमला करने का? तत्कालिक कारण क्या था तीसरा हमला करने का? तब आप बताएंगे सर आ, अरब के 8 जहाज डाकुओं ने लूट लिए थे और सिंध में घुस गए थे। ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है? सिंध का राजा कौन था? दाहिर। सिंध का राजा कौन था भाई? तो आपका आंसर आएगा दाहिर। और ये किस वंश का था? तो ये ब्राह्मण वंश का था। आप पिछला कोई पेपर उठा के देखिएगा तो यही क्वेश्चन बनेगा कि जब Muhammad Bin Qasim ने भारत पर हमला किया तो उस समय भारत में कौन सा वंश चल रहा था? तो आपका आंसर आएगा ब्राह्मण वंश चल रहा था। दाहिर की पुत्री कौन सी है? ये पत्नी है रानी लाडी, और इसकी दो पुत्रियां हैं, एक का नाम है सूर्य देवी, एक का नाम है परमल देवी।
एक का नाम है सूर्य देवी और एक का नाम है परमल देवी, और यही Muhammad Bin Qasim की मृत्यु का कारण बनती हैं। तो ये सारी कहानी आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ तक आपको बात समझ में आई तो जल्दी से यस सर बोलिए कि यस सर हमको यहाँ तक बात समझ में आई। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत पर जो मुस्लिम, अरबी मुस्लिम ने हमला किया था उससे हमारे ऊपर कुछ प्रभाव पड़ा? हाँ बिल्कुल प्रभाव पड़ा। सबसे पहले देख लेते हैं राजनीतिक प्रभाव क्या पड़ा। अरबों की प्रशासनिक नीतियां मध्य युग के तुर्क और अफगान और मुगल साम्राज्य के लिए भी, है ना, एक मार्गदर्शन का नेतृत्व करती हैं या मार्गदर्शन का कार्य करती हैं। आर्थिक प्रभाव क्या पड़ा? भारत में खजूर की जो बगीचे थे, यानी भारत में खजूर की जो बागवानी थी और ऊंट था, उसका अधिक विकास होना शुरू हुआ। चमड़े का प्रोत्साहन बढ़ गया, यानी चमड़े का व्यापार बढ़ गया। मुद्रा प्रणाली का विकास हो गया। नगरीकरण जैसे अनेक नगरों का विकास हुआ, या नगरीकरण करने से अनेक नए नगरों का विकास हुआ। सामाजिक प्रभाव क्या पड़ा? सामाजिक समानता का विकास हुआ, ऊंच नीच वर्ग भेद में कमी हुई और पर्दा प्रथा प्रारंभ हो गई। सांस्कृतिक प्रभाव क्या पड़ा? सिंध भाषा का विकास हुआ। भारत में कुरान का सर्वप्रथम अनुवाद सिंधी भाषा में किया गया। सैकड़ों अरबी विद्वान, चिकित्सा, दर्शन शास्त्री, गणितज्ञ हमारे भारत में शिक्षा लेने के लिए आते थे। अनेक भारतीय ग्रंथों का अरबी भाषा में अनुवाद शुरू हो गया, चाहे वो आयुर्वेद का ग्रंथ हो, चाहे वो सूर्य सिद्धांत का ग्रंथ हो, चाहे वो सुश्रुत संहिता हो, चरक संहिता हो, पंचतंत्र हो, इन सभी का अरबी भाषा में अनुवाद होना शुरू हो गया था। ठीक है, तो यहां तक आपको सारी बात क्लियर है? जल्दी बताइए, यहां तक आपको सारी बात क्लियर है? तो भारत पर अरबी मुसलमानों का हमला आपको समझ में आया। आप देखते हैं भारत पर, भारत पर तुर्की मुसलमानों का हमला, भारत पर तुर्की मुसलमानों का हमला। ठीक है, आराम समझिएगा, भारत पर तुर्की मुसलमानों का हमला, एक सेकेंड, हाँ, तो भारत पर तुर्की मुसलमानों का हमला। तुर्क कौन थे? तुर्क मध्य एशिया की एक खाना बदोश जनजाति थी जो अपने खाने के लिए कभी इधर घूमती थी तो कभी उधर घूमती थी। अब्बासी खलीफा बताया हमने आपको ना, अब्बासी वंश, अब्बासी खलीफाओं के समय ये लोग महल की रक्षा करते थे, पेशेवर सैनिक होते थे, है ना, और उनके मनोरंजन का कार्य संभालते थे। इसी समय इराक, ईरान और जो भी आसपास, देखो इराक और ईरान के आसपास जो मुस्लिम साम्राज्य था उसको कहते थे समानिद। अब पता नहीं आप लोगों ने इतना कठिन पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, लेकिन कोई बात नहीं, हम कठिन बिल्कुल नहीं पढ़ा रहे हैं, बिल्कुल मन में लाइएगा नहीं कि हम कठिन पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना। आराम समझिएगा, समझाने के लिए अगर मैं सीधे लिख दूं भारत पर तुर्की मुसलमानों का हमला और लिखना शुरू कर दें mahmood ghaznavi, अलप्तगीन, सुबुक्तगीन, मोहम्मद गोरी और पढ़ाना शुरू कर दें, वेस्ट ऑफ टाइम है। पूरा समझ लीजिए, इसके बाद आपको समझ में सब कुछ आने वाला है।
तो तुर्क कौन थे? तो तुर्क मध्य एशिया की एक खाना बदोश जनजाति थी। अब्बासी खलीफाओं के समय जो तुर्क जनजाति के लोग थे वो एक पेशेवर सैनिक होते थे, मनोरंजन का कार्य संभालते थे उनके उनके अब्बासी खलीफाओं का, और उनके महलों की रक्षा किया करते थे। ये लोग इराक और ईरान के किनारे किनारे समानिद नाम का एक राज्य बसा लिया था और वहीं पर ये लोग रहते रहते थे, ठीक है ना। आगे चलकर समानिद राज्य कमजोर हुआ तो उसका लाभ उठाकर गजनी को केंद्र बनाया गया और अलप्तगीन ने, अलप्तगीन नाम के व्यक्ति ने क्या किया, गजनी को केंद्र बनाकर एक गजनी वंश की स्थापना कर दी। तो क्वेश्चन बनता है कि तुर्कों के प्रथम स्वतंत्र राज्य की स्थापना किसने की? तो तुर्कों के प्रथम स्वतंत्र राज्य की स्थापना आपके अलप्तगीन ने की और किसको बनाया, गजनी को बनाया। तो अलप्तगीन नौ सौ बासठ से लेकर नौ सौ सतहत्तर ईस्वी तक, है ना, गजनी का राजा बना रहेगा। इसने अपने 1700 इसने अपने 1700 अधिकारियों को नियुक्त किया। उन 1700 अधिकारियों में जो सबसे इसका प्रिय था वो था सुबुक्तगीन। सुबुक्तगीन को ही इसने अपना दामाद बना लिया और अलप्तगीन की मृत्यु के बाद सुबुक्तगीन गद्दी पर बैठा। सुबुक्तगीन को गजनी वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। अलप्तगीन को गजनी वंश का संस्थापक और सुबुक्तगीन को गजनी वंश का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। 977 ईस्वी से लेकर नौ सौ संतानवे ईस्वी तक लगभग 20 सालों तक सुबुक्तगीन ने गजनी पर राज किया। अब यहां पर सुबुक्तगीन के मन में आया कि मैं भी सिंध पर हमला करूं और भारत के अंदर प्रवेश करके उसका पैसा लूट कर लाऊं, ठीक है ना। तो सुबुक्तगीन दूसरा तुर्क शासक था, गद्दी पर बैठने वाला दूसरा तुर्क शासक था। इसने कुछ दिन के बाद गद्दी पर जैसे बैठा, इसने कुछ दिन के बाद सिंध के राजा जयपाल पर हमला कर दिया। अब राजा चेंज हो गया ना, तो सिंध के राजा जयपाल पर हमला कर दिया। जयपाल के राज्य पर हमला किया, वहां से पैसा ऐसा लूट कर ले आया। अब जयपाल को गुस्सा आया और जयपाल ने एक बड़ी सेना बनाई और उसको फिर से ललकारा कि अब आओ। तो जब आ, सिंध के राजा जयपाल पर सुबुक्तगीन दोबारा हमला करने जा रहा था तो कहते हैं कि मरुस्थली तूफान आ गया और उसी की चपेट में सुबुक्तगीन की मृत्यु हो गई। सुबुक्तगीन के दो पुत्र थे, एक का नाम था अब्दुल कासिम मोहम्मद, है ना, या अब्दुल कासिम महमूद, और दूसरा बेटा था इस्माइल। अब पापा की मृत्यु हो जाने के बाद अब्दुल कासिम महमूद और इस्माइल के बीच हुआ उत्तराधिकारी युद्ध, और इस युद्ध में महमूद जीता और mahmood ghaznavi ने, है ना, महमूद ने अपना नाम mahmood ghaznavi रखा और जो गजनी वंश था इसका नाम बदलकर यामनी वंश कर दिया। तो गजनी वंश का नाम यामनी वंश किसने किया है? तो mahmood ghaznavi ने। नौ सौ अंठानवे ईस्वी में गद्दी पर बैठेगा और 1030 तक ये गद्दी पर बैठा रहेगा। mahmood ghaznavi भारत पर हमला करेगा, लूट कर भाग जाएगा। अब mahmood ghaznavi के जो पिताजी सुबुक्तगीन हैं वो जयपाल पर हमला करते समय ही निपट गए थे, उन पर हमला करते समय ही तो उनकी मृत्यु हुई थी। तो इस बात का mahmood ghaznavi को बदला लेना है। अब बदला लेना है तो इसने बगदाद के अब्बासी खलीफा अल कादिर बिल्ला से गजनी के शासक के रूप में मान्यता ली।
अल कादिर बिल्ला ने mahmood ghaznavi को अमीन उल मिल्लत, अमीन उल मिल्लत का मतलब क्या होता है? मुसलमानों का रक्षक, और यमीन उद्दौला साम्राज्य का दाहिना हाथ, ये कहकर पुकारा। एक सेकंड बेटा, फोन आ रहा बार बार, एक सेकंड बेटा, एक सेकंड है। हाँ, तो ये बात समझ में आई, क्लियर है। तो अगर आपको कोई शब्दावली समझ में नहीं आती है कि यमीन उद्दौला का मतलब क्या होता है, अमीन उल मिल्लत का मतलब क्या होता है, किसी का अगर कोई शब्द नहीं समझ में आता है तो वो शब्द हमको बताइएगा, ठीक है। नेहा सतीश राज कह रही है सर सत्रह बार हमला किया था। <laughs> और अच्छा नेहा सतीश राय जी आप बताइएगा, नहीं नहीं हम अभी आ, हाँ ये क्लास यूट्यूब पर भी चल रही है शायद, ठीक है, ये क्लास आपकी यूट्यूब पर भी चल रही है, लेकिन यूट्यूब पे कमेंट हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, आप परेशान मत होइए, क्योंकि यूट्यूब पे तो बहुत सारे लोग कहेंगे कि और जल्दी जल्दी पढ़ाओ, और जल्दी जल्दी पढ़ाओ, और जल्दी, जवान काट के बाहर निकाल दो, फिर भी वो कहेंगे अरे पैसा लूट लिया क्या मेरा, है ना, अरे मेरा इंटरनेट लूट लिया इसने, ठीक है ना, तो उसका हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ सर जीएस अठारह कब कंप्लीट होगा? अब देखो, अब यही भरत मिश्रा जी हैं, कह रहे हैं जीएस अठारह कब कंप्लीट होगा। अभी अभी शुरू हुआ कितनी देर हुए हैं, अभी एक महीना शुरू नहीं हुआ है और डेढ़ महीने दूसरा दूसरा महीना चल रहा है, उनको पूरा जीएस अठारह कंप्लीट चाहिए। चलो कोई बात नहीं, ठीक है, मैं क्या कह रहा हूँ उसको समझिए। तो नेहा सतीश राय, मैं आपसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ बच्चा कि आपने जो बोल दिया, आपने बोल दिया कि सर mahmood ghaznavi ने सत्रह बार हमला किया था, लेकिन क्वेश्चन ये है कि इसको हम ऑथेंटिकेट क्यों माने, जबकि mahmood ghaznavi ने कसम खाई थी, जबकि mahmood ghaznavi ने कसम खाई थी, क्या खाई थी कि मैं अपने पिता की कसम खाता हूं कि मैं अपने, मैं भारत पर प्रत्येक वर्ष एक हमला, मैं भारत पर प्रत्येक वर्ष एक हमला जिहाद नारे के साथ करूंगा। और mahmood ghaznavi ने अपना नाम भारत में बुत शिकन बताया था। mahmood ghaznavi ने अपना नाम भारत में बुत शिकन बताया था। अब बुत शिकन का मतलब क्या होता है? बुत शिकन का मतलब होता है मूर्ति भंजक, यानी मूर्ति तोड़ने वाला, मूर्ति भंजक अर्थात मूर्ति तोड़ने वाला। mahmood ghaznavi ही पहला शासक था जिसने सुल्तान की उपाधि ली थी। जिसने किसकी उपाधि ली थी बच्चा? सुल्तान की उपाधि ली थी, याद रखना है आपको, है ना। और यही ऐसा पहला व्यक्ति था जिसने जिहाद नारा दिया था भारत में, ठीक है ना। जिहाद का मतलब क्या होता है? धर्म संघर्ष।
जिहाद का मतलब क्या होता है बच्चा? धर्म संघर्ष होता है। क्लियर है? इसके पहले जो भी भारत पर हमला करेगा वो जिहाद का नारा, जैसे Muhammad Bin Qasim ने सिर्फ सिंध के क्षेत्र में जिहाद का नारा दिया था, लेकिन इसने गुजरात के आसपास तक के क्षेत्र में आकर जिहाद का नारा दिया था। कहने का ये तात्पर्य है, ठीक है ना। हाँ, तो बुत शिकन का मतलब बिल्कुल सही बताया है, मूर्ति भंजक होता है। तो आ, अभी किसी का आंसर आया नहीं सर, सत्रह बार वाला, ठीक है, समझिएगा। क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि mahmood ghaznavi तो कसम खाई थी कि मैं प्रत्येक वर्ष भारत पर एक हमला करूंगा, और प्रत्येक वर्ष अगर भारत पर हमला किया जाए तो मैंने आपको बताया कि 900 की 1000 से शुरू की जाएगी और 1001 से लेकर 1027 तक हर वर्ष अगर हमले गिने जाए तो 27 हमले तो हो ही जाएंगे। ये 17 हमले क्यों माने जा रहे हैं? तो याद रखिएगा आंसर है professor Henry Eliot, professor Henry Eliot, ये बात याद रखिएगा। क्लियर है? तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए, यदि आपसे कोई कह दे कि mahmood ghaznavi ने भारत पर कितने हमले किए थे, तो आप कहना कि mahmood ghaznavi ने तो कहा था कि मैं प्रत्येक वर्ष भारत पर एक हमला करूंगा, और एक लंबी सूची भी हमको प्राप्त होती है, हमको एक हमले की लंबी सूची भी प्राप्त होती है, लेकिन ऑथेंटिकेट कितने माना जा रहा है? सत्रह, है ना। कौन से इतिहासकार के अनुसार? प्रोफेसर हेनरी इलियट के अनुसार, प्रोफेसर हेनरी इलियट के अनुसार। अब क्वेश्चन बनता है कौन कौन से इंपॉर्टेंट है सर, mahmood ghaznavi के कौन कौन से हमले इंपॉर्टेंट है? तो सबसे पहला हमला तो यही याद करना है, सिंध के राजा जयपाल पर हमला करेगा, जयपाल से लड़ाई करेगा, जयपाल हार जाएगा और अपनी हार बर्दाश्त नहीं कर पाएगा तो आग में कूदकर आत्महत्या कर लेगा। तो 1001 ईस्वी या 1002 ईस्वी में इसने हिंदू शाही वंश के राजा जयपाल को हराया। 1005 ईस्वी में इसने मुल्तान के राजा अब्दुल फतेह दाऊद को हराया। 1008 ईस्वी में हिंदू शाही वंश के राजा यानी गुजरात के राजा आनंदपाल, सॉरी हिंदू शाही वंश के राजा आनंदपाल को हराया। 1012 ईस्वी में थानेश्वर के राजा राजा राम को हराया। आगे चलकर कन्नौज के राजा राजपाल को हराया, कालिंजर के राजा विद्याधर को हराया, और सबसे इंपॉर्टेंट हमला था उसका 1025 ईस्वी का जो था गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर, और वहां का राजा था भीमदेव प्रथम या मूल राज प्रथम, भीमदेव प्रथम या मूल राज प्रथम। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई है, बहुत बढ़िया। हाँ, तो मैं आपसे पूछूंगा कि जितना जितना आपको याद रह जाए बस आपको उतना उतना बताना है, ठीक है ना। चलिए, तो क्वेश्चन बनेगा। अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ पे एक मैं पूछ देता हूं, क्वेश्चन बनेगा कि गजनी वंश की स्थापना किसने की? क्वेश्चन बनेगा कि गजनी वंश की स्थापना किसने की? गजनी वंश की स्थापना किसने की? तो आपका आंसर आएगा आलप्तगीन ने की। किसने की? आलप्तगीन ने की। लेकिन क्वेश्चन बनेगा गजनी वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? गजनी वंश का वास्तविक संस्थापक कौन सा था?
तो गजनी वंश का वास्तविक संस्थापक था सुबुक्तगीन, सुबुक्तगीन। और इस समय सिंध में कौन सा वंश चल रहा था? हिंदू शाही वंश। और यहां का राजा कौन था? जयपाल। बहुत बढ़िया। अब पूरा नहीं लिखने वाला हूं, ठीक है ना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद गद्दी पर कौन बैठा? mahmood ghaznavi. इसके बाद गद्दी पर कौन बैठा? mahmood ghaznavi. और गज, mahmood ghaznavi ने इस गजनी वंश का नाम बदलकर क्या कर दिया? इस गजनी वंश का नाम बदलकर यामिनी वंश कर दिया। इस गजनी वंश का नाम बदलकर क्या कर दिया? यामिनी वंश कर दिया। किसने? महमूद गजनी ने या mahmood ghaznavi ने। क्वेश्चन बनता है, भारत पर पहला, भारत पर पहला अरबी मुस्लिम हमला किसने किया? भारत पर पहला अरबी मुस्लिम हमला किसने किया? तो आपका आंसर आता है सुबुक्तगीन, है ना। तब आपका आंसर आता है सुबुक्तगीन। समझिएगा, भारत पर पहला अरबी मुस्लिम हमला किसने किया? तो आपका आंसर आएगा सुबुक्तगीन। अगला क्वेश्चन बनेगा, भारत पर, भारत पर सर्वाधिक सफल हमले किसने किए? सफल हमले किस, सॉरी, भारत पर पहला आ, सर्वाधिक सफल हमले किसने किए? ये तुर्की है, ठीक है ना। आ, तुर्की तो पढ़ रहे हैं, अरब का तो लोग पढ़ चुके हैं ना, Muhammad Bin Qasim. सर, सर्वाधिक सफल हमले किसने किए? तुर्कियों में। तब आपका आंसर आएगा mahmood ghaznavi. तब आपका आंसर आएगा mahmood ghaznavi. अच्छा, मैं बहुत बार सोचता रहता हूँ यार ये वाला क्वेश्चन बताएं कि ना बताएं, अरे भाई ये बताएं कि ना बताएं, अरे यार ये ज़्यादा तो नहीं हो जाएगा, है ना। तो इस ज़्यादा और कम के सोच के चक्कर में कई बार हमारी जबान लड़खड़ा जाती है कि पता नहीं हम बता दिया तो लोग, क्योंकि डर जैसा लगने लगा है। कुछ लोगों ने फ़ोन करके ये भी कहा है कि सर आप सर इतना ज़्यादा पढ़ा देते हैं हमारी इच्छा ही मर जाती है, हम सोचते हैं ये हमसे याद ही नहीं हो पाएगा, अब याद नहीं हो पाएगा तो हम पेपर कैसे देंगे जाके, दुनिया भर की बातें है ना। तो हम मैसेज पढ़ पढ़ के हो जाते हैं पागल। चलो, तो गजनी वंश या यामिनी वंश की स्थापना mahmood ghaznavi ने की थी। क्वेश्चन बनता है कि mahmood ghaznavi की उपाधि, समझिएगा mahmood ghaznavi की उपाधि, तो याद रखना है mahmood ghaznavi ने भारत पर जब हमला किया था तो बुत शिकन नाम रखा था। mahmood ghaznavi सुल्तान की उपाधि लेने वाला प्रथम शासक है, याद रखिएगा mahmood ghaznavi सुल्तान की उपाधि लेने वाला प्रथम व्यक्ति है। तो सुल्तान की उपाधि अभी तक किसी ने नहीं ली थी। बुत शिकन का मतलब हमने आपको बता दिया है, ठीक है ना। और इसने संपूर्ण भारत पर ज्यादा हमला किया था जिहाद नारे के साथ, यानी जिहाद का सर्वाधिक प्रचार करने वाला व्यक्ति कौन है? तो आपका आंसर आएगा mahmood ghaznavi है। अब उपाधियों में और देखना पड़ेगा हमको।
है ना, आपको सिर्फ यमीनुद्दौला की उपाधि लेनी है। यमीनुद्दौला की क्वेश्चन बनेगा, यमीनुद्दौला की उपाधि किसने दी थी, तो आपका आंसर आएगा mahmood ghaznavi ने ली थी। यमीनुद्दौला का मतलब क्या होता है? साम्राज्य का दाहिना हाथ, साम्राज्य का दाहिना हाथ, ठीक है ना, ये भी उपाधि आपको याद करनी है। चलिए कोई बात नहीं। अब क्वेश्चन बनता है भारत पर हमला, भारत पर हमला, mahmood ghaznavi के भारत पर हमले, तो याद रखना है सबसे पहले 1001, है ना, या फिर आप ऐसे याद कर लो, है ना, आप ऐसे याद कर सकते हैं जैसा मैं बताऊंगा, आप वैसे भी याद कर सकते हैं, एक चार्ट बना के याद कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं बोल रहा हूं, लिखते चले जाइए। 1001 ईस्वी में हिंदू शाही वंश के राजा जयपाल पर हमला किया, जयपाल ने आत्महत्या कर ली, जयपाल ने आग में कूदकर आत्महत्या कर ली। जो जो मैं बता रहा हूं उसको नोट करते रहिएगा, सारे नहीं बताऊंगा, परेशान मत होइए। हिंदू शाही, ठीक है ना, तो जयपाल, यहां क्या लिखेंगे? आग में कूदकर आत्महत्या, आग में कूदकर आत्महत्या। रख लीजिए, रख लिया। अब आते हैं 1005 पे, सीधे आते हैं 1005 में मुल्तान पर हमला करेगा। मुल्तान में करमाथी वंश चल रहा होगा, यानी करमाथी मुसलमान होंगे। अब कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, डरो नहीं, डरो नहीं, ऐसे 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 याद कर लो, डरो नहीं बच्चा। हम जैसे कठिन बोलते करमाथी बोलेंगे वैसे करमाथी, अभी एक नया शब्द आ गया, ठीक है ना, ऐसे याद कर लो। 1005 में इसने मुल्तान पर हमला किया और यहां का राजा था अब्दुल फतेह दाऊद, अब्दुल फतेह दाऊद, ठीक है ना। अब्दुल फतेह दाऊद एक करमाथी के राजा थे, करमाथी एक मुसलमान की जाति थी उस समय, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर इसको याद कर लेना है। अब हम लोग का जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्या होगा भाई, जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो क्या होगा, 1008 और 9, इसने हिंदू शाही वंश के राजा आनंदपाल को हराया। आनंदपाल से बहुत बार क्वेश्चन बना है, याद रखना है आपको। Okay, good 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 good, ठीक है। 1008 है ना, हिंदू शाही वंश के राजा राजा आनंदपाल को हराया। ये जो आनंदपाल है, है ना, इससे कौन से युद्ध में हमला हुआ था? बैहिंद का युद्ध हुआ था। कौन सा युद्ध हुआ था बच्चा? बैहिंद का युद्ध हुआ था। कई बार क्वेश्चन आया भी है कि बैहिंद के युद्ध में कौन हारा था या कौन जीता था, तो आपका आंसर आएगा आनंदपाल हार गया था और mahmood ghaznavi आपका जीत गया था। तो ये बैहिंद का युद्ध है, आपको याद रखना है। फिर एक हजार बारह तेरह, एक हजार बारह तेरह थानेश्वर पर हमला करेगा और थानेश्वर का राजा था राजा राम, राजा राम। इसके बाद जो हमला होगा वो कन्नौज पर होगा और कन्नौज का राजा था राज्यपाल। कन्नौज पर हमला करेगा और कन्नौज का राजा कौन था भैया? राज्यपाल था, ठीक है ना। नहीं समय, अरे समय नहीं लिखा गया। एक हजार अठारह, एक हजार अठारह उन्नीस। फटाफट याद करो जल्दी से, फटाफट याद करो, फिर बस दो बताएंगे, एक एक हजार बीस वाला बताएंगे और एक हजार पच्चीस वाला या चौबीस वाला, ठीक है ना। तो कालिंजर का हमला इंपॉर्टेंट है क्योंकि कालिंजर वही बांदा वाला जो एरिया है, बांदा वाला एरिया, कालिंजर का राजा था विद्याधर। विद्याधर ने बहुत षड्यंत्र रचा था, बाद में इसकी हाँ, मतलब मारा नहीं गया था, विद्याधर इसी का गुलाम हो गया था, इसी के इशारों पर नाचना शुरू कर दिया था। विद्याधर को हराना बहुत मुश्किल था, लेकिन लास्ट में हार ही गया, है ना। तो एक हजार बीस। अब इसके पीछे कहानी है कालिंजर विद्याधर, विद्याधर, और इसके बाद एक हजार चौबीस पच्चीस सोमनाथ, और गुजरात का राजा था भीमदेव प्रथम, भीमदेव फर्स्ट। इसे कहते हैं मूल राज फर्स्ट, इसको हम लोग मूल राज फर्स्ट के नाम से जानते हैं। तो फटाफट से याद कर लीजिए भारत पर हमले, जल्दी से फटाफट से याद कर लीजिए भैया, भारत पर हमले याद कर लीजिए जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से। चलो अब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझिएगा। जब mahmood ghaznavi एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में गुजरात के सोमनाथ मंदिर लगातार तीन दिन तक भीषण युद्ध हुआ और इस तीन भीषण युद्ध में इसने बहुत सारे यानी कि पचास हजार से ज्यादा ब्राह्मणों का कत्ल किया और कत्ल करने के बाद यहाँ से सारा सोना वोना लूट कर लेकर जा रहा था। जब ये लूट कर जा रहा था तो जब सिंध नदी के पास पहुंचा, जब ये सिंध नदी के पास पहुंचा तो सिंधु नदी की जो निचली घाटी है, जो सिंध नदी की जो निचली घाटी है, वहां पर जाटों ने, जाटों ने, कौन बेटा, जाटों ने mahmood ghaznavi का रास्ता रोका और जो लूट कर लाया था सोमनाथ मंदिर से सोना, उसको लूटने की कोशिश करी। लेकिन mahmood ghaznavi ने अपना सोना बचाया, बहुत सारे सैनिकों का बलिदान दे दिया और चुपचाप से वहां से भाग निकला। लेकिन वो क्रोध तुम्हें तो आ ही जाएगा। ठीक दो साल के बाद जितने सैनिक मारे गए थे उससे कई ज्यादा सैनिक उसने फिर बटोरे और एक हज़ार सत्ताईस ईस्वी में जाटों को सबक सिखाने के लिए वो फिर से भारत में घुसता है और जाटों का दमन करता है कठोरतापूर्वक, है ना, उनके आसपास के क्षेत्रों का भी दमन करता है। तो क्वेश्चन बनेगा कि mahmood ghaznavi का अंतिम अभियान किस पर था? तो mahmood ghaznavi का अंतिम अभियान आपका जाटों पर था। किस पर था बच्चा? जाटों पर। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक हजार सत्ताईस ईस्वी mahmood ghaznavi का अंतिम अभियान, mahmood ghaznavi का अंतिम अभियान किस पर था? तो आपका आंसर आएगा जाटों के, जाटों के विरुद्ध था, जाटों के विरुद्ध था। अब अगला क्वेश्चन कि गजनवी के साथ आने वाले इतिहासकार, गजनवी के साथ आने वाले इतिहासकार, गजनवी के साथ आने वाले इतिहासकार देख लेते हैं भाई। अल बरूनी बहुत इंपॉर्टेंट है, अल बरूनी, अल बरूनी ने किताब लिखी है किताब उल हिंद, किताब उल हिंद या तहकीक ए हिंद, इसका अर्थ होता है भारत की खोज। इसका अर्थ होता है भारत की खोज। जो अल बरूनी है इसका असली नाम होता है अबू रेहान इब्न मुहम्मद अल बरूनी। इसका जन्म होता है खीवा में, मध्य एशिया खीवा में। इसका जन्म मध्य एशिया के खीवा में होता है। और ये जो किताब है ये आपकी अरबी भाषा में है। ये जो किताब है ये आपकी अरबी भाषा में है। अल बरूनी ने हमारे भारतीय समाज की प्रशंसा की है। अल बरूनी ने हमारे भारतीय समाज की प्रशंसा की है, यानी हर चीजें इसने सही बताई हैं, है ना। हर चीजें मतलब कि अगर किताब देखी जाए तो 99% जो चीजें हैं वो हमारी प्रशंसा के लिए हैं, लेकिन अंत में इसने विलाप करते हुए कहा है, अंत में इसने विलाप किया है इस किताब में। यदि आप इस किताब को पढ़ेंगे तो अंत में इसने विलाप करते हुए कहा है क्या कि पता नहीं भारतीयों को, यानी सॉरी, पता नहीं हिंदुओं को ऐसा क्यों लगता है कि उनके साम्राज्य जैसा कोई साम्राज्य नहीं, उनके राजा जैसा कोई राजा नहीं, उनके धर्म जैसा कोई धर्म नहीं, उनके क्षेत्र जैसा कोई क्षेत्र नहीं, उनके खान पान जैसा कोई खान पान नहीं। यानी कि अर्थात अंत में विलाप करते हुए कहा कि जो हिंदू हैं वो घमंडी हैं, ठीक है ना। यहां पर लिख सकते हैं साम्राज्य जैसा कोई साम्राज्य नहीं, वंश जैसा कोई वंश नहीं, क्षेत्र जैसा कोई क्षेत्र नहीं, उनके सुल्तान, उनके राजा जैसा कोई राजा नहीं। समझ में आ गया? तो ये जो चीजें हैं, तो ये सारी चीजें अंत में विलाप करते हुए अल-बरूनी इस किताब में लिखता है। यही अल-बरूनी है जिसने इस किताब में बताया है कि भारत में पुराणों की संख्या 18 थी। अच्छा सॉरी सॉरी, कोई बात नहीं, हम तो भूल गए थे, है ना। इतनी बात आपको याद रहेगी। अब पता चला हमने पूरी किताबुल हिंदी छापवाना शुरू कर दिया, है ना। नहीं नहीं, ऐसा नहीं करेंगे, परेशान मत हो। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। अल बरूनी बहुत अच्छा इतिहासकार है, इसने बहुत अच्छी चीजें लिखी हैं, इसलिए मैंने आपको इसके बारे में इतनी सब चीजें बता दी। बहुत सारी चीजें नहीं बता रहा हूँ, तो इतनी चीजें मैं आपने आपको बता दी। अब आने वाले और इतिहासकार समझ लेते हैं। इसके साथ और कौन कौन आया था। जो फिरदौसी था ये इसके साथ नहीं आया था, याद रखिएगा, जो फिरदौसी था ये इसके साथ नहीं आया था। और इसकी किताब का नाम है शाहनामा। और जो शाहनामा है ये फारसी भाषा में, ये जो शाहनामा है ये फारसी भाषा में है, है ना। तो इसके साथ नहीं आया था, ये बाद में आया था। कभी-कभी आ जाता है कि बताइए, कभी-कभी आ जाएगा बैहाकी, फारूखी, उतबी, जारी, खुरासन, ये सब अन्य इतिहासकार हैं। ये सब क्या है बेटा? अन्य इतिहासकार है, यानी कि ये वो इतिहासकार है जो mahmood ghaznavi के साथ आए थे, ये सारे। तो क्वेश्चन आपसे दे दिया जाए अल बरूनी, फिरदौसी, बैहाकी, फरूकी में विषम छाटिए, तो आप फिरदौसी छाट देंगे क्योंकि वो उसके साथ नहीं आया था, वो अलग से आया था। कहने का ये तात्पर्य है, ठीक है ना। तो ये था आपका mahmood ghaznavi, बस इतना काफी है आपके लिए, इतना काफी है। अब कल हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, देखो अभी तक जो आया वो लूट कर चला गया, जो आया लूटा चला गया, आया लूटा चला गया, लेकिन अब जो व्यक्ति आने वाला है वो लूट कर जाएगा नहीं। अब जो व्यक्ति आने वाला है वो लूट कर जाएगा नहीं, वो लूट कर यहीं रह जाएगा, और वो होगा मोहम्मद शिहाबुद्दीन गोरी। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि गोर वंश की स्थापना किसने की थी, जो गजनी था, गजनी, और गजनी के आसपास एक पहाड़ पड़ता है, इसके कहते हैं हेरात, है ना। गजनी और हेरात, ये कांधार जानते हो ना, अफगानिस्तान के जो क्षेत्र हैं, गजनी और हेरात के बीच एक गोर साम्राज्य था। गजनी और हेरात के बीच एक गोर साम्राज्य था जो कि पहाड़ी क्षेत्र में बसा हुआ था। तो वहां पर एक वंश चल रहा था, गोर वंश। क्या वंश चल रहा था? गोर वंश। तो बताइए गोर वंश की स्थापना किसने की थी? गोर वंश की स्थापना किसने की थी? कोई बात नहीं, आप नहीं बता पाएंगे। गयासुद्दीन बिन साम, ठीक है ना। तो गोर वंश की स्थापना की थी गयासुद्दीन बिन साम ने, ठीक है। गयासुद्दीन बिन साम के मर जाने के बाद ही मोहम्मद गोरी गद्दी पर बैठता है, है ना। मोहम्मद गोरी गद्दी पर बैठता है क्योंकि गयासुद्दीन बिन साम का छोटा भाई होता है मोहम्मद शिहाबुद्दीन गोरी। फिर कल जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो होगा मोहम्मद शिहाबुद्दीन गोरी, भारत में तुर्क साम्राज्य की स्थापना वाला। अब अगर तुमने कहा कि सर जीएस अठारह कब कंप्लीट होगा या कैसे कब, कौन सा बैच कब कंप्लीट होगा, है ना, जैसे बोलोगे सर कब कंप्लीट होगा, आप विश्वास करिए मैं तीन चार दिन में आपको पढ़ा के खत्म कर दूंगा, ठीक है। अगर, अगर आपने अब दोबारा ऐसा किसी बच्चे ने भी कोई क्वेश्चन पूछा कि सर ये बैच कब कंप्लीट होगा, तो विश्वास मानो कि तुरंत कंप्लीट होगा, तुरंत कंप्लीट होगा, है ना। फिर तुम गुस्सा आ जाओगे, कहोगे, अरे इतनी जल्दी पढ़ा दिया है भाई। अगर मैं चाहता, अब देखो वनडे लेवल के लिए है, लेकिन मैं चाहता हूँ वनडे लेवल के पेपर भी थोड़ा से कठिन बनने लगे हैं। हाँ, जो वनडे लेवल के क्वेश्चन है, हाँ हाँ, वनडे लेवल के बेटा जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा कठिन बनने लगे हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा और अंदर जाके पढ़ा रहा हूँ। बात समझ आ रही है? हाँ, तो मैं बोल दिया कि भाई यूपीपीएससी प्री तक के पेपर का क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाएंगे। कहने का ये तात्पर्य, समीक्षा अधिकारी, R O, A R O, lower P C S, ये सब मिल जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ तक आपको बात समझ में आई है? तो अगर यहाँ तक बात समझ में आ गई है तो जल्दी से सर बोलो। और कौन सा बैच कब कंप्लीट होगा, जल्दी जल्दी अगर ये पूछोगे तो हम जल्दी जल्दी कंप्लीट कर देंगे। फिर कहोगे अरे सर आपने जल्दी जल्दी कंप्लीट कर दिया। मैं चाहता अगर देखो मैं मेरे मैं चाहूँ अगर तो ऐसे एक घंटे में मैंने आपको गजनवी तक लेकर आए हैं, इस एक घंटे में मैं आपको है ना अलाउद्दीन खिलजी और तुगलक वंश तक ले जाना ले जा सकता हूँ। अरे भाई सब में तीन तीन चार चार लाइनें बता दी, हो गया। दुनिया पढ़ा रही है ऐसे तीन तीन चार चार लाइनें, ठीक है। किसी पूछ लो गौर वंश की स्थापना किसने की थी तो गयासुद्दीन बिन साम आंसर दे नहीं पाएगा, पूछ लेना चाहे जाके, वो कह देगा मोहम्मद गोरी, ठीक है। ऑथेंटिकेट पढ़ो, ऑथेंटिकेट, ठीक है। हर क्लास में आपको कुछ ना कुछ नया मिलेगा, ये मेरी आपसे वादा है। तो अब फिर कल मिलेंगे हम लोग। बहुत बहुत धन्यवाद।